अब बॉर्णिंग अरिबडी कैसे हैं आप लोग वेल्कम हैं ग्लोबल क्लासेज में आपका आज हम लोगों सिखने वाले हैं आज टेन क्लास के बच्चों के लिए बड़ा ही पॉडल कॉंसेप्ट है जो है आपका आयो पेसी नेम वाइट आयो पेसी नेम ए आपको एग्जा हैं तो आने वाले बच्ट में और यानिक केमेट्री आपको बहुत ही बेस्त हो जाएगा रैइट यनि कि यदि आपको और यानिक क्यों च्णा है तो आपको कारून कंपर्ण का अच्छा घ्यान होना चाहिए यांदि उसी काई सब टोपिक है जो हम लोग सीखने वाले है र वह समझते अब पेशे नहीं में हम लोगों का पाला कॉंसेप्ट है देखें आई से इंटरनेशनल यॉनियन प्योर और अप्लाइड केमस्ट्री होता है इसका जो देफिनीशन इनिट्फोर फोर्म होता है इंटरनेशनल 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 ओर यॉनियन और प्योर है एनड़ अप्लाइड आप्लाइड केमस्ट्री ठीके चाहे एलफ केज सेगा फॉल्फोंटि इसको डिफाइड केया अथा पहली बार इंट्रीदिया में उंटे顯नल इक है ज्शोर्पारी नेहीं श्का नैच्टिन इनिए टे में river 92 में इसको redefine किया गया अच्छे तरीके से, क्यों? अब इसके पीछे reason है, आइए, तो reason को समझते हैं, इसको redefine करना क्यों पड़ा, तो यह है आयू-पेशी नेम का history, अब problem है, सुरू से सुरू करते हैं, कि कहानी क्या था और कैसे कैसे सको redefine किया गया, तो concept में आपका सबसे पहले, कि हम लोगों को सीखना है chemistry के branches, chemistry का branches सीखना, chemistry का major branch होता है, वो अगर, सलेबस का दो सब रहा जाए, तो physical है, organic है, and inorganic, inorganic, organic, ठीक है, तो यदी, physical के बात के जाए, organic के बात के जाए, और inorganic के बात के जाए, जिसमें हमें आज के topic में और भी है, इसका और भी surface chemistry भी हो जाता है, अलग अलग तरह के chemistry possible है, जिसमें organic आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, तो organic chemistry क्या होता है, organic chemistry के में बात करना हूँ, एक chemistry को चरज़ा कर लेते हैं, organic, ऐसी chemistry जिसमें carbon और उसके compound के बारे में यदि हम अजयन करते हैं, यदि पढ़ते हैं, उसे कहा जाता है, organic chemistry, ठेक है, यानि की, the branch of, the branch of chemistry, which deals, क्या हो जायगा, deals with the study about the carbon, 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 and carbon, study about the hydrocarbons, जादा बेते हैं, hydrocarbon and its dairy weight tips, and its dairy weight tips, is defined as organic chemistry, ठेक है, organic chemistry में, concept पर आता है, की hydrocarbon क्या होते हैं, ठेक है, hydrocarbon, ठेक है, तो hydrocarbon कहने का मतलब है, जो carbon और hydrogen के synthesize होने से बना हो, उसे हम लोग कहते हैं, hydro, कहो, यानि की, a compound, a compound, a compound, which are synthesized, with, with the help of, the help of, carbon, carbon, and hydrogen, hydrogen, with, with, with many atoms, many atoms, like, nitrogen, oxygen, phosphorus, etc, यानि की, a compound, a compound, a compound, जो बनता है, with the help of carbon and hydrogen, with many atoms, like nitrogen, oxygen, phosphorus, etc, यानि की, सब को मिलने से, hydrocarbon का निर्मान होता है, सिर्मा के ले ने, कि सिफ carbon and hydrogen का मिला जिए हैं, तो hydrocarbon होनों, तो अब बात आती है, कि hydrocarbon के कितने क्रेगरीज हैं, तो hydrocarbon के मुख क्रेगरीज के मैं बात कर लेता हूं, classification of, classification of hydrocarbon की, hydro carbon, तो classification अब hydrocarbon में, जो major आता है, classification, वो दो तरीके से आ सकते हैं, पहला आता है आपको, acyclic, और open chain, open, open chain, इमेजर जो है classification, दूसरा आता है, cyclic, cyclic, और क्या आजाएगा, cyclic और closed chain, closed chain, तो एक cyclic, दूसरा हो गया आपको, acyclic, अनि cyclic और acyclic, अब acyclic में, जो generally आता है, वो open chain में, वो दो तरीके के participate कर सकते हैं, एक होता है saturated, rated, और दूसरा जो होता है, वो होता है, unsaturated, saturated होता है, clear, saturated में, main example जो आते हैं, वो इलकेन वाले आते हैं, यानि एलकेन इनका main example हुआ, और unsaturated में, दो example जो आते हैं, वो आते हैं, alkyne as well as alkyne कात हैं, alkyne कात हैं, clear, तो alkyne, alkyne और alkyne, देख लिए, इधर आते हैं, cyclic यानि close chain में, जो आएगा हमारा, एक आएगा, alicyclic, इसको थोड़ा इधर लागा, बट रहेगा, इसको में लेच सकते हैं, alicyclic में, और दूसरा जो होगा, वो होगा, aromatic में होगा, ठीक है, अब alicyclic के major, तीन parts कहे जा सकते हैं, इसका भी saturated होगा, उसको बोल सकते हैं, cyclo, alkyne, इसका पहला example होगा, और दूसरा जो होगा, वो होगा, cyclo, alkyne होगा, और इसका होगा, cyclo, alkyne होगा, clear, अच्छा, aromatic है, इसके दो category माटे जाते हैं, पहला जो होता है, ben, benzenoid होजाता है, benju, benzenoid, benzenoid, और दूसरा होता है, none, benzenoid, right, यह hydrocarbon के कुछ major, जो है, जो आप देख लीजिए, आप screenshot ले सकते हैं, major, total classifications, मैंने आपको एक बार में total लिख दिया, अब इन्हें के बारे में, अब यह पूरा classifications है, यह पूरा का पूरा आपको, 11th class या 12th class के बच्चों के लिए पढ़ना है, लेकिन अगर 10th की बात की जाए, तो कहां से कहां तक पढ़िएगा, वो भी मैं आपको बता जाता हूँ, आपको 10th class में सिर्फ एतना ही पढ़ना है, hardly, सिर्फ ए ही पढ़ना है, वो 10th के लिए, बाकि सारे अगर टोडल की बात की जाए, तो आपको senior class के पढ़ना ही जाए, तो मैं आपको सिर्फ ए बाला पार्स बता जाता हूँ, कि होता क्या है, तो जल्दी से complete हो जाएगा, प्रेट, सुरू करते हैं, हमारा, असाइक्ली करें open chain में, सबका एक्जामपल भी देच सकते हैं, तो बड़ा चीज नहीं, एजिली सब मर समयाज आएगा आपको, तो एक saturated, एक unsaturated सुरू करते हैं, जिसमें आपका पहला आपा है, open chain में, ठीक है, अब open chain में, open chain, इसको बोल सकते हैं, aliphatic, क्या बोल सकते हैं, aliphatic, aliphatic hydrocarbon, hydrocarbon, ठीक है, अब aliphatic क्या होते हैं, वो समझेगा, aliphatic hydrocarbon कर नहीं दिख रहा है, तो थोड़ा सम इसको लीचे कर देते हैं, clear दिख रहें, ठीक है, aliphatic hydrocarbon, अब aliphatic में, जरा तरह सो concept देख लेते हैं, देखिए, aliphatic में अगर आप बात की जाए, तो मेरा main concept आता है, alkane का, नि saturated, चिक है, तो saturated में भी आता है, अगर saturated के अगर बात कर रहे हैं, तो इसमें आपको क्या आएगा, alkane वाला concept आएगा, क्या बाला, alkane वाला, चेकर, अब alkane में क्या होता, cn, h2n, बालस 2 बाला आता है formula, उससे पहले आपको सिखना पड़ेगा, कि इसमें suffix क्या use होता है, c1, c2, c3, c4, c5, c6, c7, c8, जिसमें पहला होगा आपको math, दूसरा होगा 8, तिसरा होगा प्रोप, चोथा होगा ब्यूट, फिर हो जाएगा, paint, heats, hept, oct, 9 का 9 बोलेंगे, 9, 10 को deck बोलेंगे, चिक, इगारा को 11, undick, 12 को 12, 13 को tridic, tetradic, moreover, अब इसका formula में, अगर हम बनाएं तो पहला बनेगा, वो दिख लिजिए, c1, h2 into 1, प्लस में 2, तो क्या बनेगा, cH4 तो इसमें जो लिया गया पहला है, चुकि यह लिकेन है, तो इसका 3 बढ़ लिजिएगा, चुकि आप एक यूज कियें, तो मेथ यूज कर लिजिए, तो हो जाएगा मेथ, प्लस A-N-E, तो क्या बन जाएगा, मेथ इन बन जाएगा, अगर दो यूज करेंगे, तो यहां रखाएगा 2, 2 into 2 होगा, प्लस में 2 होगा, C2, 2, 2, 4, 2, 6, 3 हो जाएगा आपको, एथेन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एथेन, फिर प्रोपेन, ब्यूटेन, यह आगे क्योड मूह करता चल जाएगा, ठीक है, तो एक 1st, स्टार्टिंग सीरीज का पहला वीडियो, जो मैंने सूट कर दिया आपको लिए, ठीक है, आप यहां से गौर से सुने, आपको एग्जामिनेशन के बेश कहनों साब, स्टार्टिंग से एक एक चेप्टर का पूरा रिभीव, मैं इस चैनल पर लाने वाला हूँ, ठीक है, यानि कि पहले आपको केमेस्ट्री, केमेस्ट्री, प्लस में आपको दूसरा में फ्रिजिक्स, ठीक है, और मैथेमेटिक्स, इसके जो कॉंसेप्ट है, वो आपको दिये जाएंगे, यदि आपका examination के preparation कर रहे हैं, तो आपके लिए better है कि आप starting से हर वो chapter का video आपको provide कर दी जाएंगे, राइट, THANKS A LOT